ये कहानी है उसकी जो कहता था घुलामी किसी की अच्छी नहीं होती और आजादी तुम्हें कोई देता नहीं चार्ट साल के लंबी ब्रेक के बाद आखिरका राज रनवीर कपूर के फिल्म शमशेडा बॉक्स ओफिस पर रिलीज हो गई है जब से इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ है तब से फैंस इसको देखने के लिए काफी उच्साहित है ट्रेलर देखने के बार से ही फिल्म में रनवीर की अक्टिंग की जम कर तारीफ हो रही है सिर्फ इतना ही नहीं ये भी कहा जा रहा है कि ओपनिंग डेपर ये फिल्म कार्टि कार्यार की भूल भूल या टू को कड़ी टकर दे सकती है इस फिल्म में रनवीर के अलावा वानी कपूर और संजेदर भी है संजेदर जहां एक पुलिस वाले शुद्व सिंग के किरदार में है तो वहीं वानी कपूर ने जांसर का रोल निभाया है फिल्म देखने के बार तर्शकों की प्रतिक्रिया भी सामने आने लगी है लोगों को फिल्म काफी पसंद आ रही है शमशेरा भले ही आज रिलीस हुई हो लेकिन इस फिल्म को हिट कराने के लिए मिकर्स ने भूल भूल याटू वाली ट्रिक अपनाई है शमशेरा की रिलीस होने से पहले ही सोमवार को मिकर्स ने इसकी एडवांस बुकिंग ओपिन करती थी एडवांस बुकिंग में शमशेरा ने 4.87 करोड रुपय का कारूबार कर लिया था तो वहीं दर्शकों के अच्छे रिव्यू और एडवांस बुकिंग के कारूबार से ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये भूल भूलाया 2 के बाद ये फिल्म भी सूपर हिट साबित हो सकती है फिल्म देखने के बाद एक ट्विटर यूजर ने ये कहा है कि ये एक शांदार रोमांच है इसे देखने के बाद आपका दिल फिखल जाएगा और आपको इस फिल्म से प्यार हो जाएगा विजुल का कॉंसेप्ट, डारेक्शन और नेसंदेर रंवीर की परफॉर्मनस जबरदस्त है तो वहीं दूसरी यूजर ने लिखा है कि engaging, entertainment, accident, रंवीर का entry scene, train का sequence सबी कुछ बढ़िया और मसालेदार तरेके से एक लिक किया गया है जंता के लिए बिल्कुल सही फिल्म है इसमें कुछ बहतरीन शौट है, करनमनोत्रा और पूरी टीम को बढ़ाए वहीं कई दर्शक तो थियेटर में बैट कर आधी फिल्म देखने के बाद से ही इसे बहतरीन बता रहे है एक दर्शक ने तो आधी फिल्म देखने के बाद ही इसके 5 में से 3.5 की rating day डाली लोगों ने इस फिल्म के action scene से लेकर romantic scene तक हर एक बात को शानदार बताया है हलाकि कईयों को फिल्म के गाने कुछ खास मन नहीं लुभा पाएं लेकिन अब देखना ये बड़ा दिलचस्प होने वाला है कि क्या ये फिल्म हाल ही में आए कुछ फिल्मों को पचार पाएगी या नहीं